आप देख रहे हैं दखल्यों देश का दिल्ली कता, अभोति देश कुखारे मध्य प्रदेश दोखे बाजु और ठलों से चलो बचाए देश कुखारे मध्य प्रदेश दिल्ली देश की धड़्कन है, उन्ती देश का दिल पांच साल मेह दिल्ली से हुआ नachts हाचे मेहनत का फल बिला नहीं दुठी था हर एक साथ मेहनगा में थी पढ़ी हुई सस्ती हुई थी जाँ ऐसे में कॉंग्रेस ने अगे हाथ बढाया कमलनाथ ने किसान का करजा माफ कराया अब काम युगा को मिलेगा अगे बढेगा देश कुपारे देश के दिल से दिल लीता अब कॉंग्रेस हेड्लाइन्स के प्रायो जख हैं L.I.C. ऑफ इंडिया जिन्दकी के साथ भी जिन्दकी के बाद भी प्रधान मंतरी नरेन मोदी के निशाने पर मुखमंतरी ममता बेनर जी मोदी बोले दीदी ने किया मा माटी और मानुस से किनारा मद्द प्रदेश के मुखमंतरी कमलनाथ के करीबियों के हाँ आएकर के छापे छापे पर हुई राइजनीती शुरूओ खोशंगाबाद में जले खेतों का जाज़दा लेने पहुँचे एक कमलनाथ किसानों को मदद का भरोसा बीजेपी विधायक के रिष्टेदार की गुंडगर्दी तलवार लेकर युवती पो धंगाने पहुँचा वीडियो हुआ वाइरल और बदबर्देश के पूर मुखमंत्री बाबूलाल गौरुए बीमार अस्पताल में चल रहा है इलाज नमस्कार मैं हूँ अमराग आप देख रहे हैं दखल निउस आप ख़बरें विष्टार से प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने एक बार फिर मुखमंत्री ममता बेनर जीपन दिशाना साधा उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि आप जतना मोदी मोदी के नारे लगाएंगे उतनी एक शक्स की नींद ओती जाएगी आप जानते हैं वो शक्स कौन हैं यह स्पीट ब्रेकर हैं बंगाल के विकास की दीदी की नीन रो गई है और वो जुझदाट और गुस्से में अफसरों को कोस रही है पश्चिम बंगाल के कूज बिहार में प्रधान मत्री नरिन बोदी में जंता को संभोध करते हुए कहा कि राजनीती में जमीन की सकना क्या पूता है अगर किसी को समझना है तो दीदी की बौकला हाट दीदी का गुस्सा इतने से ही समझावा जासकता है उन्होंने कहा कि मा, माटी और मानुष का वादा एक तरफ और टीमसी की सच्चाई दूसरी तरफ है बोद बैंक की राजनिती की वजह से बीदी ने मा से किनारा कर लिया और उनके साथ खड़ी हो गई जो भारत के टुकड़े होने का नारा लगाते हैं ये देश की इज़त से खिलवार है बीदी ने माटी को भी धोका दिया जब उन्होंने अपने राजनितिक पाइदे के लिए देश में घुसपैट करने वालों की सुरक्षा की बही पश्चिम बंगाल की जन्ता को टी एंसी के बदमाशों को सौफ कर उन्होंने मानुष की उम को जगा कंपड़ जाए ऐसी चोटे बच्चे जैसी हरकते करके के चुनाव जीते जाते हैं पीम मोदी ने कहा कि तिपुरा में भी कम्मिनिस्टों ने वैसे ही आराजक शाशन चलाया जैसे यहां पश्चिम बंगाल में चला रहे थे पीम ने कहा कि दोनों ही राज्यों में बदलाव की पुकार उठी उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल के लोगों ने दीदी पर फरोसा किया और पिपुरा के लोगों ने कुछ इंतजार के बाद बीजेपी पर दोनों का फर्क आज पूरा देश देख रहा है दीदी ने यहां लेफ्ट की तमाम कम्यों को तो परदान मंत्री नरेन मोदी सामा ने तोर पर आकरम अख बोलते हैं और ये वक्त तो चुनाओ का है तो लाजमी था कि नरेन मोदी इसी तरह की बात करेंगे अब खबर मद्व प्रदेश से लोगसाबाच चुनाओ के माहौल में मद्व प्रदेश के मुख्मंतरी कमलनाथ के और ऑएजडी के घर आयकर विवाग में च्छापा मारा आयकर विवाग में देशबर में तीन राज्यों के पचास लोकीशन पर च्छापे मारी की हैं जिसने तीन सु अधिकारी लगे हुए हैं इस च्छापे मारी में करोड़ रोपज जब्त की जाने की बात भी सामने ककड के इन दौर में चार और भोपाल में एक ठीकाने पर च्छापे मारी की गई है लंबे समय तक कमलनाथ के और के मिगनानी के दिली के ठीकान उपर भी कारवाही जारी है आयकर विवाग के सूत्रों के अनुसार आयकर विवाग के तीन सो धिकारियों की तीन देश भर के पचास ठीकान उपर चापे मारी कर रही है इनमें से एंपि के सीम कमलनाथ के ओएसडी पर विंट कफकर के अलावा कमलनाथ के भांजे रातुलपुरी अमीरा ग्रूप और मोजेर वेयर पर भी चापे मारे गए हैं इनमें से भोपाल इंदोर गोवा के अलावा दिली में 35 में प्रतीक जोशी के हां भारी मात्रा में रुपे बरामद रहे मद्लिपर देश के मुख मंतरी कमलनाथ के भांजे रातुल lur फूरी का नाम राजीव सकसेना से पूश्टाज के दौरान छिपा लिया गया था राजी सक्सेना का दुबाई के अगस्ता वेस्टेन हेलिकॉप्टर डीन मामले में प्रत्यारपन हुआ था इन छापों के बाद मद्यप्रदेश की इसकी आसद गर्मा गई है और बीजेपी ने कॉंग्रेस के खिलाफ मोर्चा जारी है पूरे देश में पचास स्थानों पर चापा है मुझे लगता है कि ये मद्यप्रदेश में कलेक्शन फॉर इलेक्शन का मामला है और किसान ठोकरें खा रहा है आठाट आँसूर हो रहा है उनको पैसा नहीं मिला कर्जमाफी का इसलिए ऐसा भी लगता है कि ये किस इसलिए जाहिर होता है कि सारा रिष्टाचार का पैसा ये जमा था जो आज आज आईटी की कारवाई में बाहर आया है पूर्व पुलिस अधिकारी ककड अपनी कारे को शल्ता के लिए पहचाने जाते हैं ककड़ने साल 2004 से 2011 तक भारत सरकार में केंद्रे कैबिनेट मंत्री के विशेश कर्तव्यस्त अधिकारी के रूप में भी कांग किया है मुख्यमंत्री कमलनात के करीवियों पर पड़ी इंकन टेक्स ब्रेट के बाद मध्यपुदेश में सियासी पारा भी चरम पर पहुच गया है कॉंग्रिस और भाजपान नेता इस कारवाही पर एक दूसरे को निशाना साथ रहे हैं कॉंग्रिस निटाओं का कहना है कि सीम के ओस्डी प्रवीन ककर और सलहकार राजेंद्र मिद्लानी पर की गई यह कारवाई राजनीती से प्रिरित है उन्होंने आएकर विभाग पर ही सवाल खड़े करते हुए कहा कि यह भाजपा के इशारे पर किया गया है कॉंग्रिस नेता केके मिश्रा का कहना है कि हमारे प्रमाणिक हमलों से तिल्विलाए भाजपा का शीर्ष नेत्रत इडी आई कर वा अनने संस्थाओं का दुर्पियों कर कॉंग्रेस का मनोगल तूनने का नाकाम कोशिश कर रहा है पार्टी अपने सेमवधान एक मोर्चो पर इसके बिना विचलित जवाब देगी उधर भाजपा के राष्ट महासाचीफ के राष्ट विजेवर्गे ने ट्विट कर कॉंग्रेस पर निशाना साधा है इस चापे मारी का कुल नतीज़ा क्या है ये तो वक्त के साथ चंचन के सामने आता रहेगा बोपाल में इसी चापे की शंक्रा में आश्वनी शर्मा कि यहां प्लेटेनम प्लाजा में चापे मार कारवाई हुई तो बता जाय रहे वाँ इतने नोट मिले कि उन्हें गिनने के लिए इंकम टेक्स आफिसर को नोट गिनने की मशीन बुलानी पोगी खेतों में लगी आग के कारण हुई नुकसान का जाईजा लेने मुखमंत्री कमलनाथ हुशंगाबाद पहुचे कमलनाथ इस घटना में पेड़ित किसानों से मिले और उन्हें हर संभा उसाय ताइश्वा संभिया इस आग जनी में तीन किसानों की मौत हो गई और दरजनों लोग खायल हो गई और तीन लोगों की मौत हो गई और परिजनों को स्वांतना दी अब्रेक के बाद भी खबरों में सिल्चल जारी आए अब देख रहे हैं दखल्यूर्ट पांच साल पहले आये थे हमारी खेतों तक ये लोग बोले खेत से दूगनी कमाई होगी पंद्रा पंद्रा लाग रुपए आएंगे खाते में अब किसान आदमी हैं कर लिया इन पर भरोसा देदिया अपना गोट और अब जब अपना हक मांगने सडकों पर आया हूं तब आत मसम्मान चीन लिया इन्होंने मेरा हमें नहीं मालूम था कि ये लोग हमारे लिए नहीं हमारे वोट के लिए आयते खेतों तक मिश्वास तोड़ा है इन्होंने मेरा मेहनती किसानों को ठगने वाले इस ठग मास्टर से हम मेहनती किसानों को ठगने वाले इस ठग मास्टर से जड़ा बच्के रहना देश के दिल से दिलीता अब कॉंग्रेस बहुत हुई महंगाई की मार यही बोल बोलकर मेरा वोट ले गए पिशली बार ना महंगाई कम हुई ना मेरी तकलीफे जब सेलेंडर हजार रुपे का हुआ तो घड़ी देख देखके चूला जलाने लगी सि इसी उमीद पर कि अच्छे दिन आएंगे बुरे वक्त के लिए एक पाई जोड रखी थी मैंने इन्होंने नोट बंदी करके मुझे मेरे ही पैसो के लिए लाइन में खड़ा करवा दिया आज उमीदे और भरोसा दोनों तूट गए अच्छे दिनों का जासा देने वाली भाज़पा सरकार से बच के रहना देश के दिल से दिलीता अब कॉंग्रेस दो करोड नौकरियां हर साल देंगे यही जूट बोलकर मुझे वोट लियाता है इन्होंने अज पास साल बीतने के बाद बोलते नौकरी नहीं है वो कहते हैं पकोड़ा तलो सोचा था माबाप की देखभाल करूँ है उनका सहारा बनोगा अगर बोज बनकर रह गया हूँ सिर्फ इनकी गलत नीतियों के कारण वो कुछ पूछने जा तो धितकार कर भगा देते हैं इस देश के युवाओ को विरोजगारी के दलदल में धकेलने वाली इस भाजपा सर सरकार से भाजपा सरकार से बचके रहना देश के दिल से दिल लीता अब कॉंग्रेस आप देख रहे हैं दखल नियूज ब्रिक के बाद आपका एक बार फिर से सागत है पुर मुखनकरी बावुलाल गौर अचानक असस्त हो गए गवराट की शिकायत पर उन्हें वोपाल के एक मीजी अस्पताल में भड़ती कराया गया जहां उनका इलाज चल रहा है शनिवार को अचानक वरिष्ट बीजेपी नेता बावुलाल गौर का स्वास्त बिगड़ गया है और उन्हें अस्पताल में भड़ती करवाना पड़ा है मुक्मंतरी कमलनाथ ने गोहर की पत्रवदु विधायünde खिशना गोहर से फोन पर बात कर गोहर के स्वास्ते की चानकारी ली और हर संभव मदद की बात कही पूर्व मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान और सांसा लालोग संजर भी गौर का हाल चाल जान ने अस्पताल पहुँचे कॉंग्रस ने ता दिगवेजे सिंग ने कहा है कि अगर फिर मोदी सरकार बन गई तो देश में चुनाफ होना ही बन जाएंगे दिगवेजे ने इशारे इशारों में बीजेपी को लोगतन के लिए खत्रा पता देए बोपाल से लोगसबाव मीदवार बनाये जाने के बाद ओवी सी समेलन में पहुँचे दिगवेजे सिंग के निशाने पर मोदी सरकार रही दिगवेजे सिंग ने का कि इस वर्थ के लिए जितना कुछ कॉंगरेस ने किया है किसी और ने नहीं दिगवेजे सिंग ने इशारों इशारों में आरूप लगाया कि अगर मोदी सरकार बन गई तो इसके बाद कोई चुनाव नहीं होगा और भार्थी जन्ता भार्थी के संसा सदस ने तो यहां तक कह लिया कि अगर मोदी पी की सरकार बन गई तो इसके बाद कुछ सुनाव नहीं होगा आप सबस्कते हैं कि किस पकार से इनकी सोच चुनाव के मद्दे में ज़र दिगवजे सिंग इस वक्त कुछ जादा ही गुम रहे हैं बोपाद में भी दिगवजे हर चोटे बड़े कारकर में पहुंच रहे हैं बेरागर के कारकर में तो लोग कलाकारों ने दिगवजे सिंग को घेर लिया दिगवजे को समझ पाते तब तक तो इन कलाकारों ने दिगवजे सिंग से भी छुंके लगवा दिये उसके बाद दिग्विजे इनके साथ बहुती पारंपर एक अंदाज में नजर आए समय चुनाव का है जाहरे ऐसे में किसी को नाराज भी नहीं किया जा सकता पुलिस ने युवती के आविदन के हवाले से बताया कि विवेक जाटा उसे डेड़ साल से परिशान कर रहा है तो अपरेल को वेपेपर दे कर कॉलेज से घर आ रही थी तभी रास्ते में विवेक ने रुक कर बात करने का दवाब बनाया उसने मना किया तो विवेक में चेहरे पर ऐसे प्रेकने और दादा जी की धौस देते हुए उसके पिता को नौकरी से हटवाने और भाई की हत्या कराने तक की धंकी दी फिर शुकरवा शनिवा रात को वेप तलवार लेकर उसके घर पहुचा और उसके घर पहुचा और उसके पात मचाया यह घटना करम CCTV कैमरे में रिकॉड हो गया युवटी के कुछ फोटो विवेक के पास हैं जिनने वाइरल करने की धंकी देता है CSP संजे चतरवेदी ने पताया कि उसके की रिपोर्टर विवेक के खिलाप छेडचांड धंकी और धाराओं में एफायार दर्ज कर ली गई है इस संबन में विधायक गोपिलाल जाटव ने कहा कि उन्हें तुन चार दिन पहले ही मामले की जानकारी मिली है गोपिलाल जाटव आदितन अपने रिष्टिदार का पक्ष लेते नजर आए और रिष्टिदार की गुंड़ागर्थी पर कुछ भी कहने से बच्चते नजर आए जब राइनीती से चड़के बोलती है तो लोग इसी तरह के अपराज करने लगते हैं और बदनाम सियासत हो जाती है पिड़ाल वक्त हुआ एक ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबर मासे से लगारी है आप देख रहे हैं दखलियो बहुत हुई महंगाई की मार यही बोल बोल कर मेरा वोट ले गए पिश्ली बार ना महंगाई कम हुई ना मेरी तकलीफे जब सेलेंडर हजार रुपे का हुआ तो घड़ी देख देख के चूला जलाने लगी सिर्फ इसी उमीद पर कि अच्छे दिन आएंगे बुरे वक्त के लिए एक एक पाई जोड रखी दी मैंने इन्होंने नोट बंदी करके अच्छे दिनों का जासा देने वाली भाजपा सरकार से बच के रहना देश के दिल से दिलीता अब कॉंग्रेस पाम साल पहले आये थे हमारी खेतों तक ये लोग बोले खेत से दूगनी कमाई हो दी पंद्रा पंद्रा लाग रुपए आएंगे खाते में अब किसान आदमी हैं कर लिया इन पर भरोसा देदिया अपना वोट और अब जब अपना हक मांगने सडकों पर आया हूं तब आत्म सम्मान चीन लिया इन्होंने मेरा हमें नहीं मालूम था कि ये लोग हमारे लिए न मासर से जड़ा बच्के रहना देश के दिल से दिलीता अब कॉंग्रेस दो करोड नौकरियां हर साल लेंगे यही जूट बोलकर मुझसे वोट लियाता इन्होंने अज पास साल बीतने के बाद बोलते नौकरी नहीं हैं कहते हैं पकोड़ा तलू सोचा था माबाप की देख मुझगारी के दलदल में धकेलने वाली इस भाजपा सरकार से इस भाजपा सरकार से भाजपा सरकार से बचके रहना देश के दिल से दिलीता अब कॉंग्रेस आप देख रहे हैं दखल नौकरी ब्रिक के बाद आपका स्वागत है अब खबर बुंदिल खंड लाके से तीकंबर्ड शेत्रे के सांसद और किंद्री मंत्री वीरेन खटीक पर सांसद नेजी का दुरुप करने का आरूप लगा है वीरेन खटीक में सांसद नेजी से दिव्यांगों को दिये जाने वाली साइक्यने खरी तो ली लेकिन उनका वित्रम अब तक नहीं गिया चतरपूर के नगरपालिका में बने कबाड़ खाने में 200 साइकले पड़ी हुई हैं और धून खा रही हैं ये सांसद विरेंद खटीक ने सांसद नीजी से ली थी सांसद खटीक की लापरवाही देखिए उन्होंने इन्हें दिव्यांगों को बाटने की जहमत तक नहीं उठाई सांसद की लापरवाही उस समय उजागर हो गई जब नगरपालिका के सीमों ने कबाड़ खाना देखा तो यह साइकल कबाड़ में रखी थी जब यह मामला उजागर हुआ तो प्रशाशन जाच की बात कह रहा है वही केंद्रे मंत्री की पाटी के नेताफूर्व विधायक आड़ी प्रजापती ने केंद्रे मंत्री पर चुनाव में इसे इस्तमाल करने का आरूब लगाया तो यह सवरा लाग जनता के साथ अन्याइक उनका हग नहीं देना चाहे हैं उनके लिए देना उता दो दे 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 लेकिन हो सकता है चुनाव में कि तो प्रधीत कि खूले ही होसकता है उर्जामंत्री प्रीवरत सिंग्स और ग्रह जोटी योजना से एकसठ लाक उपता लाब ले रहे हैं सरकार द्वारा इस योजना के लिए 2026 करोड की सबसीडी दी गई है प्रिवरत सिंग ने कहा कि गलत बिजली बिल आने की बहुत शिकायते थी जिनके निराकरण के लिए 47 जिलों में समीती गठित कर दी गई है पांच जिलों में अचार सहिता हटने के बाद यह समीती बनेगी डाल सौ की तर्श पर कॉल सेंटर 1912 की स्थापना की गई है प्रजाल 19 में मद्यप्रदेश की विश्यूत मांग चुक्ता हयास में कोड़ता कुछी पहली बार हमारे मद्यप्रदेश के इतियास और हमने वह मांग को पूरा किया यह यह भी सर्दार के उप्रता है और मेंटेनेंस पर 3-4 महां ते नौंब पर तक सस्पेंट किये गए दिए लोकसाबा चुनाव की तारीक है जैसे जैसे नजदीक आती जारी है वैसे वैसे सोशल मीडिया पर राजनें चिंदलों के उमीदवारों पर अबद्र टिपणियों का सिलसला भी तेजी से वहता जा रहा है जबलपुर में भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और जबलपुर संसर्दी चीप्णियों के उमीदवार राकिश सिंग पर सोशल मीडिया पर टिपण करने वालों के खिलाब भाजपा ने पुलिस परशासन और जिला परशासन से शिकायट किये सोशल मीडिया पर भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राकिश सिंग के बारे में अनाप शनाप टिपणी करने वाले लोगों की भाजपा करताओं ने जिला परशासन से शिकायत की है शिकायत करने वालों का कहना है कि फेस्बूक और वार्सेप पर इंजिनो अपरदेश अध्यक्ष और भाजपा के उम्मीदवार राकिस्टिंग पर अबदर टिपणिया की जारी है सोशल मीडिया पर भाजपानिता के बारे में चिपणी करने वाले कोई और नहीं कांग्रेस के पदादिकारी अपकार करता है जो भाजपा सरकार दोरा किये गए विकास कारें उसे परिशान है इस वाज़े से ये लोग सोशल मीडिया पर अनरगल बातें पोस्ट कर रहे हैं रंजीत पटेल जी के नित्वत में हमने यहाँ पे कलेक्टर साब को एक ग्यापन दिया है क्योंकि लगातार ये देखने में आ रहा है कि जो कुछ कांग्रेस के पदादिकारी और जो कारे करता है वो फेस्बूक और वाटसप में अनरगल बात हमारे सांसाजी के खिलाप लेख रहे हैं मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि आप धरातल पे आके चुनाओ लड़ो जब आप पांस साल यहां नहीं थे तब आपको चिंता नहीं थी और जब चुनाओ आ गए तो उनकी छवी खराब परने में लगे हुए कांग्रेस की ये हमेशा की मानसिकता रही मगर इनको जनता बता दी क्योंकि जब ये वाटसाफ और फेस्बूक में जनता इस सीच को देखती है तो निस्ची दूप से नराज होती है और उनकी नराजगी इनकी हार का कारण बनेगा बाजपा कारकरताओं की शिकायत को जिला प्रशासन ने गंबिता से लिया है और सोशल मीडिया पर पोस्ट करने वालों की जाँच की जारी है प्रशाशन निर्वाचन नियमों के तेहत कारवाई की बात कह रहा है अभी हमें ग्यापन प्राप्त हुआ है कि कुछ व्यक्तियों ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर प्रत्याशी के लिए अपमान जनब भाशा का उपयोग किया है इस ग्यापन में जोगी शिकायत की गई है उसकी संपून जांच की जाएगी और निर्वाचनियमों के अंतरगत जो कारवाई इसके लिए नियत है वो कारवाई उचित समय में की जाएगी जैसे जैसे चुनाओं की तारीके नरजदी काते जा रही है नेताओं की बदमिजाजी, बदजबानी, नेताओं के नाटक, उनके ड्रामे, सब कुछ यहां देखने को बिलेगा फिलान मट तुरा एक ब्रेक का ब्रेक के बाद भी ख़बरों का सुखना जानी रहे है आप देख रहे है दखल लियो दो करोड नौकरियां हर साल देंगे यही जूट बोलकर मुझसे वोट लियाता है इन्होंने अज पास साल बीतने के बाद बोलते नौकरी नहीं है वो कहते हैं पकोडा तलो सोचा था माबाप की देखभाल करूँ है उनका सहारा बन हुआ अगर बोज बन कर रह गया हूँ सिर्फ इनकी गलत नीतियों के कारण कुछ पूछने जा तो धितकार कर भगा देते हैं इस देश के युवाओ को विरोजगारी के दलदल में धकेलने वाली इस भाजपा सरकार से इस भाजपा सरकार से भाजपा सरकार से बचके रहना अच्छे दिनों का जासा देने वाली भाजपा सरकार से बचके रहना देश के दिल से दिल्लीता अब कॉंग्रेस पांच साल पहले आये थे हैं हमारी खेतों तक ही लोग बोले खेत से दूगनी कमाई होगी पंद्रा पंद्रा लाग रुपए आएंगे खाते में अब किसान आदमी हैं कर लिया इन पर भरोशा है दे दिया अपना वोट और अब जब अपना हक मांगने सडकों पर आया हूं तब आत्म सम्मान चीन लिया इन्होंने मेरा हमें नहीं मालूम था कि यह लोग हमारे लिए नहीं हमारे बोट के लिए आयते खेतों तक विश्वास तोड़ा है इन्होंने मेरा मेहनती किसानों को ठगने वाले इस ठग मास्टर से हम मेहनती किसानों को ठगने वाले इस ठग मास्टर से जड़ा बचके रहना देश के दिल से दिल्ली तार, अब कॉंग्रेस आप देख रहे हैं तखल नियूज ब्रेक के बाद आपका स्वागत है है रिवा से कॉंग्रेस उम्मीद वार गोशित होने के बाद शिद्दार Tewarie ने काये के लिए चुनाव जीतने के बाद बेरोजगारी और किसानों की समस्याओं के दूर करने के लिए काप में लोग समाँ चुनाओ के लिए रीवा संसधी छेतर से कॉंगरेस में पूर विधानता बाद द्यक्षे सुर्गी श्रीश नियावा स्वारी के पोतें रता पूर्व संसात स्वर्गी संदर्लाल तेवारी के पुत्र सिधडार्ट तेवारी पर भरोसा चटाया है सिद्दार तिवारी में चेत्र की समस्याओं की बात कर तो रुपा की लिए सबसे अधिक बेरोजगारी की समस्या है। युवा रोजगार की तराश में दरदर भटक रहे हैं। युवा को एक शक्ती दी है और आशा करते हैं कि हम और हमारी युवा टीम इस भार बोटना परें। तो सबसे पहला मुद्द युवा की विरुजगारी है। फिर आते हैं किसान। किसान रिवा जिले का आज दरदर अटक रहा है। उसको पिछले 15 साल की शिर्णा से सरकार में जो पतारना जिका मिली है। कॉंग्रेस परत्याशी सिद्दार तिवारी ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी ने मेरे उपर भरुसा जताया है। जिसका मैं धन्यवाद करता हूँ। इसके अलावा उन्होंने मद्दपरदेश के मुख्रमंतरी, कमलनाथ और राष्टी अद्धिक्ष राहूल गांदी को भी धन्यवाद गया पितिया है। रिवा पुलिस ने तीन ऐसे अपरादियों को गरफ्तार किया जो पिस्तल लेके वारदात को अंजाम देने वाले थी। यह तीनों ही अपरादी स्टुडेंट हैं जिनमेंसे दो आरूपी टी आरेश कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं। चुनाओ को ध्यान में रखते हुए रिवा पुलिस ने लगातार बढ़ रहे अपराद को नियंतुरत करने के लिए सर्चिंग अभियान चलाया है। जिसके तहुत आए दिन बड़े-बड़े अपरादों का खुलासा हो रहा है। मजहरिया रोद के सामने आया जहां तीन बदमाशों को बड़ी वार्दात करने से पहले ही पुलिस ने पकड़ लिया। इन तीनों बदमाशों के पास से तीन पिस्टल बरामत की गई हैं। जिन से पुष्टाश के दुरान यह पता चला है कि यह तीनों किसी बड़ी वार्दात को अंजाम देने वाले थे। पुलिस अब यह पता लगाने की कोशिश में है कि यह तीनों मिलकर वार्दात करने वाले थे या इसन के साथ कुछ और बदमाश भी शामिल है। तीन दिन पहले हमने गिरो पकड़ा था और आपनों को मालूब है कि उनसे भी एक विश्टल और पट्टा रित्स हुआ था और उसी गिरों से जोंको फीड़ वैप मिला था। उसी के अधार पे हमने फिर से आना विश्मित ज्याले अप उसलों गिरफतार किया है। कि रफ़तार किये लोगों में से पहला आर्बी है जीतार शुगला कि रेने वाला काम नोटा का है। इसके पास से आपने कातोर शब्थ किये हैं और पंच जब्थ किया है। कि दूसरा इसके साथ में इक पड़गा शिवम पांडे करके साथ। और शीवाहं पांदे, पितार विजयन पांदे, यह रहने वादा गांपत्णा का है, इसके पास से हृंने एक क्रृटल जट्थकी है, और इसी अनुक रेम में हमने घ्रामशाइग मुन्यवासी गौरो मिस्रा, पितार बाले मिस्रा से एक फ्प्रामजु वाल्मा बी जट्थ जुलेलाल जैन्ती के अफसर पर जुलेलाल मंदिर में भगवान जुलेलाल की मूर्टी परमाल्यारपन एवं वहराणा सहथ जोड जलाकर पूजारजना की गई इस अफसर पर आयोजेत भदन कीर्दन में शधालू जमकरनाती संधी समाज के लोगों ने अपने छोटे सब्सकार भी किया संधनगर में जगा जगा पर बिवन समाज एक संस्थाओं ने एक जुदूस निकाला और शर्बत का वित्रण किया ठाकूर आसान लाल धर्मशाला में विशाल भंडारे का अईजन किया गया इस पुलेटिब में फिलाल इतना है आप देखते रहें दखल म्यूस दखल आपके हक में अब आपके साथ हैं जरजर भोपाली जो आपको समाएंगे भेरन समाचार नमस्कार भेरन समाचार में आपको वेलकम कर दिया हूँ मैं हूँ जर जर भोपाली और कल लेन भाई जरा फलारी बगर ले आओ नो देवियों को पर शुरू हो गया है सबको फिलाओ यह से में कितनी बड़ी ख़वर आरी सिविल सेवा की जो परिष्ठा दी उसमें आपने आरी मतनी शक्ति होती है रेल निकल लाए को पट साँ से बीजै पी के शत्रू हनती है पंदनीं कर लिए और वह एलिकॉटर से जा नहीं पीक चांथे से माए खेटो में आओ आयो आसिया ले वहा है implemented और बदा नुग्र्नदमै कर लिए हैं मैंश और हले फुईटों हमार करे भी चलाये तो तांगा और भी एने ट्रेक्टर चलारी जाँ होता ये श्यूम बदल जाता है जा बाइबंद जाता है जो क्या करना पड़ता है ये भूर्ड लेने के लिए हैं गया था वुजए दूनिया का सब्सक्राइब घृृट पर घृए लाइड शुपॐं मेला कारव इनके बाद देने कुछ रहते हैं यह तो चल लिए है और ट्रॉम ने फिर से प्रवाशियों को बहुत चेता हम नहीं देती है और हमारा देश है भर गया जगे नहीं है वाँ यहां बागो यहां की और मैं कहता हूं यह जाते ही क्यों है दूसरे देश में अपने देश में रह बाद भुद भी रखना चाहिए बता रहे हूं यह वेज जदी होने का एसास हो उससे पहले ही अपनी इजयास बजा दो खुद ही मना कर दो ना यह अपनी लड़ेंगे चुना मता है यह ज़िए वेज जदी क्या टिकेट कर रहे हैं यह चल लिया है सुमित्रा माहाजन जी छोड़ा अब दोसरे नयोग को मौक है तो ठीक है उनको खुद ही देना चाहिए हाँ और मैं कह रहा है इस समय दो इससर नीचे जा रहे है जल इससर इतना नीचे जा गर्मी में और दूसरा राजनीती इससर भी इतने नीचे ज़िए बहुत ज्यादा और कुछ भी बोले ज प्रतिनी दीम अंडल आ गया है वह बचा लिए बोपाली भाई क्या का ने मैं क्या क्या कर सकता हूं यह तुम लोग भाल भेखो बस की प्येकते रहो तो यह तो हल चल लिया है मेरा तो यह न जिमांगी सब सुनकर खराब हो जाते में तो है आई प्ल कम्याज देखने नमस्का आप देख रहे हैं दखल लियूज